Hello everyone, welcome back to my channel UP vlogger Shiba. So friend, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही बढ़िया से होंगे। और आज का व्लॉग कर लेते हैं शुरू। तो अभी ना सुबह का टाइम है, मतलब चाय पानी सबने पी ली थी, तो मुझे ना आज अपने रूम की सफाई करनी थी और बेडशीट वगैरह चेंज करनी थी। और ना मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है, तो बस नीचे का तो मैं काम नहीं मतलब कर पा रही हूँ, क्योंकि दो तीन दिन से ना मुझे फीवर हो रहा है। और अभी ना ये देखो मेरे बेड से ना कुछ सामान बाहर निकला हुआ पड़ा था, तो वो भी मुझे रखना था। और बेड की ना सेटिंग भी ख़राब हो रही थी, गद्दे ना पता नहीं क्यों ऊंचे नीचे हो रहे थे ना, एक दब्बा एक गद्दा ना बहुत ज़्यादा मतलब दब रहा था, तो सोने में ना बड़ी दिक्कत हो रही थी। तो आज ना मैंने सोच लिया था कि इसको मैं मतलब सही करना है। और यहाँ देखो धूल भी ना काफ़ी जम गई थी, क्योंकि दो तीन दिन से ना बिल्कुल भी साफ़ सफाई अच्छे से नहीं हो पा रही थी। तो बस मैंने सोचा चले बेडशीट भी चेंज कर रही हूँ, क्योंकि ना इतनी लाइट कलर की बेडशीट होती है ना मेरी, तो बहुत जल्दी गंदी हो जाती है और मून ना ऐसे ही पैर वैर लेके चढ़ जाता है। अब वो बच्चा है तो उसको क्या कहाँ तक मैं उसको समझाऊंगी। तो बस यहाँ मैंने बेडशीट भी बिछा दी है और एक दो बेडशीट है मेरे पास बस जो मतलब डार्क कलर की हैं, तो बस वही मैंने आजकल मैं बिछा रही हूँ। और यहाँ पर देखिए मेरे कितने सारे कपड़े आ, मतलब इधर उधर फैल गए हैं। और होता है ना कि अपने काम इंसान खुद ही कर पाता है अच्छे से, कोई दूसरा नहीं कर सकता। तो बस दूसरा आपका थोड़ा बहुत आपकी परेशानी में काम कर दे वही काफ़ी है। तो यहाँ कॉलिंग भी मेरा ख़त्म हो गया था और अभी ना पानी डाल के मैंने पूरी टेबल साफ़ कर दी है। और मुझे ना बिल्कुल भी मतलब सब्र नहीं होता जब तक मैं अच्छे से ना मतलब धूल वूल को अच्छे से साफ़ ना कर लूँ ना। तो यहाँ मैंने ना एक एक चीज़ पे अच्छे से मतलब कपड़ा लगाया है। और बस अभी झाड़ू वाड़ू लगाऊंगी और उसके बाद पोछा लगाऊंगी। तो चले मिलूँगी फिर काम कर लेती हूँ। तो बस अभी ना यहाँ मैं झाड़ू लगा रही हूँ और बहुत ही ज़्यादा मतलब कचरा हो गया था रूम के अंदर, दो तीन दिन ना अच्छे से सफाई नहीं हो पाई थी। और यहाँ ये रिंग लाइट भी मेरी मतलब ऐसी ही पड़ी हुई थी, तो उसको भी मैंने सही करके रख दिया है। और ये जो मेरे मैट है ना ये भी बहुत गंदे हो गए हैं, लेकिन आजकल ना धूप वूप तो निकल नहीं रही है, तो इनको ना जब धूप निकलेगी तो इनको भी मुझे धोना है। और ये ना बड़े सही रहते हैं ना, बेड वेड के पास डाल दो ना तो ठंड से बचाव मतलब बचाव रहता है।
Hello everyone, welcome back to my channel UP vlogger Shiba. So friend, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, सेफ होंगे। तो अभी आप देख लें, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है और मेरा आपको ना फेस बता रहा होगा कितना ज़्यादा मतलब अजीब सा फेस लग रहा है और इतनी भयंकर वाली ठंड हो रही है गाइस, बहुत ही मतलब जिसको बोलते हैं ना रिकॉर्ड तोड़ वाली ठंड हो रही है। <clears throat> आपको ना मेरी आवाज़ भी बता रही होगी, आवाज़ मेरी बिल्कुल आ, मतलब बैठ गई है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं निकल रही है मेरे गले से। मुझे इतना ज़्यादा मतलब कोल्ड हुआ है और काम मेरा हो गया है, लेकिन सर्दी चाहे जितनी भी हो काम तो करने पड़ेंगे ना घर के। और मेरी आंखों के नीचे ये देखिए कितने काले मतलब घेरे आ गए हैं और कितना मतलब मतलब तीन चार दिन हो गए ना मुझे फीवर होते से ना मुझे लगातार फीवर आ रहा है और ऊपर से फिर खांसी भी हो गई और ज़ुकाम भी हो रहा है मतलब। और इतनी भयंकर वाली ठंड है ना गाइस, बिल्कुल मतलब हाथ भी अभी देखे मेरे ना बहुत ठंडे हो रहे हैं और बिल्कुल बिस्तर में से निकलने का दिल नहीं कर रहा है। लेकिन क्या करें, घर के काम तो है ना करने पड़ेंगे। और ये देखिए मैंने कैप भी लगा लिया और मैं ना कभी कैप वैप लगाती नहीं हूँ, मुझे बहुत आलस आता है कैप लगाने में। लेकिन सर ना बिल्कुल मेरा ऐसा हो रहा था कि जैसे सर पे बिल्कुल कोई मतलब बर्फ़ की कोई सिल्ली रख ली हो, मतलब इतनी ज़्यादा मतलब मुझे ठंड लग रही थी। तो बस अभी सब काम हो गया है। ये देखिए बेडशीट वेडशीट मैंने सब बिछा दी है और अभी बस नहाने के लिए जाऊंगी, क्योंकि बिना नहाए ना यार मुझसे रहा नहीं जाता बिल्कुल भी। कपड़े वपड़े सब निकाल के रखे हैं, उनको तो मैं नहलाऊंगी नहीं। और ये ना देखो सुबह चाय भी ना मैंने बिस्तर में बैठ के पी थी, तो बस चाय भी मेरी बर्तन नीचे लेके जाऊंगी, नीचे चलूँगी। और आज ना ये मतलब पालक ले आए थे, पालक पनीर बनाऊंगी, तो उसकी रेसिपी आप लोगों के साथ में मैं और बताइएगा कि मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है नहीं लगती है। वैसे ना मुझसे अब मुझे बहुत सारे कमेंट आते हैं कि आप रेसिपी भी साथ में शेयर किया करो, तो इसलिए ना मैं आज जब भी कुछ स्पेशल बनाती हूँ, देखिए घर में कुछ ना कुछ तो बनता ही रहता है, लेकिन जब कुछ ज़्यादा ही स्पेशल मैं बनाती हूँ ना तभी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। और वैसे पालक पनीर की कोई इतनी <laughs> स्पेशल रेसिपी नहीं है, लेकिन मैंने सोचा चले बना रही हूँ तो आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँ। तो चले अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे या मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा मेरे चैनल को, सब कुछ कर लीजिएगा। तो चलें अभी सीधा ना यहाँ से जाके पहले नहाऊंगी, नहाने के बाद ना सीधा किचन में मिलूंगी, फिर उसके बाद आप लोगों से बात करती हूँ।
तो अभी मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पर देखिए मैंने ना पालक को उबाल के रख लिया है और ना इसको मतलब ज़्यादा नहीं उबालना है। और आप इसको ज़्यादा उबालेंगे ना तो इसका कलर चेंज हो जाएगा और आप ना इसको उबाल के तुरंत ठंडा पानी डाल दें इस पर। तो यहाँ पर मैंने साथ साथ चाय भी बनने के लिए रखी है और यहाँ देखिए मैंने पालक को पीस लिया और कितना अच्छा कलर आया है। तो ठंड बहुत हो रही है और यहाँ मैंने सबके लिए चाय बनाई थी और ये मैं बना रही हूँ मसाला चाय। और यहाँ पर देखिए मग भर भर के मैं सबके लिए चाय बना रही हूँ क्योंकि भैया बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। तो आ, मुझे लगता है कि सर्दी से बचने के लिए चाय ही एक उपाय है। तो ये ना मसाला वाली चाय है। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँ मसाला चाय मैं कैसे बनाती हूँ तो ज़रूर शेयर करूँगी।
तो यहाँ पर मैंने देखिए पनीर काट लिया है पालक पीस लिया है और अदरक लहसुन का पेस्ट है और यहाँ पर ये टमाटर हैं। अच्छा टमाटर ना मैंने रेडी लिए थे, वो मैंने जिसमें पालक पीसा था ना तो मैंने टमाटर उसमें पीस लिए थे तो ये इसका इसलिए कलर चेंज हो गया। और बाकी हम ले रहे हैं सारे ड्राई स्पाइसेस तो चलें सबने चाय भी पी ली है और हम यहाँ बनाते हैं अपना पालक पनीर। अच्छा मेरा ना आज आ, मतलब पनीर जो है ना वो फ्रीज़ आजकल इतनी ज़्यादा कूलिंग कर रहा है तो उसमें ना बर्फ़ जम गया था। तो जब मैंने इसको कट किया ना मैंने इसको थोड़ा सा गर्म पानी में डाल दिया था तो उसके बाद ना वो अजीब सा हो गया मतलब बिखर सा गया। तो इसलिए वो आपको इस तरह से मतलब लग रहा होगा। तो यहाँ देखिए हमने तेल डाल दिया था और तेल डालने के बाद मैंने उसमें तेज़पात के पत्ते डाले, ज़ीरा डाला, हींग डाला और उसके बाद मैंने डाली प्याज। तो प्याज को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट करना है और उसके बाद हमें डाल देना है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसको हमें अच्छे से भूनना है, इसका कच्चापन हमें दूर करना है। तो यहाँ पर देखिए मेरा अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भुन गया है और अभी हम इसमें डालेंगे टमाटर और इसको भी हमें थोड़ा सा पकाना है। अच्छा टमाटर को ना ज़रूर पकाना चाहिए, वरना फिर ना एक आ, मतलब टमाटर की जो स्मेल होती है ना मतलब कच्चेपन की, वो फिर आती है बहुत ज़्यादा। तो अभी इसमें हम सारे ऐड कर देंगे अपने जितने भी हमारे ड्राई स्पाइसेस हैं धनिया पाउडर लाल मिर्ची पाउडर और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच हल्दी पाउडर एक नहीं मतलब हाफ़ चम्मच डालेंगे और नमक डालेंगे और नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा और उसके बाद आप इसको अच्छे से मतलब आपको मसाले को पकाना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ मेरा मसाला बहुत अच्छे से मतलब ग्रेवी तैयार हो गई और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी। सो कसूरी मेथी डालने से ना एक बहुत ही अलग सा टेस्ट आ जाता है और अभी हम डाल देंगे इसमें पालक और पालक का आप कलर देख रहे हैं कितना अच्छा मतलब कलर आ गया है और पालक डालने के बाद इसको हमें अच्छे से मसाले में मिक्स करना है। तो यहाँ पर हमारा जो पालक है वो अच्छे से मिक्स हो गया है। थोड़ा सा आप पानी डाल के इसको आ, मतलब पकाएँगे। और अच्छे से इसमें ना मतलब खदका आने देंगे और जब इसमें खदका आ जाएगा तो आपको ना इसमें एक काम करना है, इसमें आपको दो से तीन चम्मच दही ज़रूर डालनी है क्योंकि जो पालक का जो टेस्ट होता है ना उसको मतलब एक अजीब सा उसमें सोंधा सोंधा सा टेस्ट होता है, उसको थोड़ा सा कंट्रोल करने के लिए दही डाली जाती है। तो बस मैंने इसमें दही डाल दी थी और दही डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया था पनीर। और पनीर डालने के बाद इसको मिक्स कर दिया है और लास्ट में बस मैंने इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया है। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी गाइज़ ज़रूर बताइएगा। और अभी बस हमें लास्ट इसमें करना है तड़का। तो बिल्कुल पंजाबी स्टाइल मैंने ये पालक पनीर आप लोगों के साथ में शेयर किया है और यहाँ मून का दूध भी गर्म हो गया है। और होता है ना, पंजाबी लोग जो होते हैं ना, वो बड़े मतलब जब तक उनके उसमें ना आ, मतलब तड़का अच्छे से ना लगे ना तो उनके खाने ना खाने में मज़ा नहीं आता। अच्छा यहाँ मैंने ना दोबारा से ज़ीरा डाल दिया था इसमें मुझे ध्यान नहीं रहा। तो यहाँ मैंने थोड़े से तेल में ना लाल मिर्ची और ये मैंने ऊपर से कसूर आ, क्या बोलते हैं कश्मीरी लाल मिर्च तो बस उसका तड़का लगाया है एक बहुत अच्छा सा मतलब कलर देने के लिए। तो यहाँ पर देखें मेरा हो गया है पालक पनीर तैयार। तो आ जाइए आप लोग भी हमारे साथ खाने के लिए तो ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको रेसिपी। तो यहाँ पर ना ये तीनों मस्ती कर रहे हैं, मून कैफ़े और तानिया और खेल रहे थे ये लोग और अभी ना शाम का टाइम हो गया था और शाम होते होते ना इतना ज़्यादा सुन पड़ना शुरू हो गया था। तो हम लोगों ने ना यहाँ चूल्हे में आग जला ली और ये ना हमारे फूफा जी हैं और ये देखो मून और गुल्ला चची आ रही हैं और मून के ना मैंने कपड़े चेंज करा दिए थे और इसको कैप वैप लगा दिया है और सच में ना बड़ा सुकून मिल रहा है आग के पास बैठने से और ये देखो मून भी ऐसे हाथ सेक रहा है जैसे मैं हाथ सेक रही हूँ ना और बहुत अच्छा लग रहा है।
अभी हम लोग ना शाम मतलब आग जला करके बैठे हैं, शाम का टाइम हो गया है और मुझे ना वीडियो का एंड करना था तो मैंने सोचा चले आप लोगों से थोड़ी देर बात कर लेते हैं और इस वीडियो का एंड भी कर देंगे। तो आग जला के रखी हुई है, बहुत ज़्यादा ठंड है और संडे है और धूप तो बिल्कुल भी नहीं निकली है और मेरी आंखों में लग रहा है धुआं। ये देखो आग जला रखी है अभी भी और सब लोग बैठे हैं यहीं पे। तो आज ना मैंने आप लोगों के साथ में पालक पनीर की रेसिपी शेयर की है तो आप लोग देखिएगा और बताइएगा और कमेंट कीजिएगा। कमेंट तो हमेशा मैं आप लोगों के पढ़ती हूँ और रिप्लाई भी करती हूँ। तो ज़रूर बताइएगा आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी और मैंने सोचा चलो वीडियो का एंड भी करना है और आप लोगों से थोड़ी सी बात भी कर लूँ। तो आज ना मैंने इस वीडियो में आप लोगों के साथ अपना जो रूटीन है वो भी शेयर किया है। और ये देखो ठंड इतनी है कि कैप डबल डबल कैप लगा के बैठी हूँ, शॉल ओढ़ा हुआ है, जैकेट वैकेट पहन रखी है और तबीयत ठीक नहीं है, आप लोगों को पता है चार पाँच दिन से फीवर आ रहा है। लेकिन आज कुछ मुझे आ, मतलब अपनी तबीयत थोड़ी सी ठीक सी लग रही है तो मैं नीचे आ गई थी और अभी शाम का टाइम हो गया है तो फिर शाम का भी काम स्टार्ट करेंगे। लेकिन अभी पहले थोड़ी सी देर आग के पास बैठे हैं और बहुत अच्छा लग रहा है आग के पास मतलब बैठ के। बातें तो हमारी होती रहेंगी। इस वीडियो का एंड करते हैं और मिलेंगे आप लोगों से अच्छे से प्यारे से व्लॉग के साथ, इस उम्मीद के साथ कि फिर आप लोगों से मुलाकात होगी। और गाइस अगर वीडियो ज़रा सी भी पस, अच्छी लगे, पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चले अपना और अपना का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।